असलाम वालेकुम दोस्तों आपका बहुत-बहुत इसकबाल है हमारे यूट्यूब चैनल में आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि अगर आप अपनी पसंद की शादी करना चाहते हैं जी हां अगर आप चाहते हैं कि जिनसे आप बहुत महबबत करते हैं बेंतहां प्यार क आपके करीब आजाएं उनसे आपका निकाह हो जाएं तो आप इस अमल को कर सकते हैं यह बहुत ही जादा आसान है इसे करने के लिए आपको बस एक दुआ पढ़नी होगी कोई भी दुरूद शरीफ तीन बार फिर आपको या वदूदू एक हजार एक बार और एक हजार बा या लगू या रह्मानू या रहीमू और इसके बाद दुरूद शरीफ तीन बार जी हां मकसद की दुआ करनी होगी आपको और आपका काम बन जाएगा तो इस विडियो को ध्यान से देखिए मैं आपको बताती हूँ क्या-क्या आपको किस तरह से करना है और कैसे आपका ज जो मुहबबत है उसका नाम लेते हुए आपको एक धागा लेना है काले रंग का धागा ले लिजे और उसके बाद आपको इलाइची ले लेनी है इलाइची आपको इस तरह से लेनी है इलाइची के उपर आपको धागे को इस तरह से लगाते जाना है और आपको बोलना है या अल्लावू या रह्मानू या रहीमू ये आपको बोलना है एक हजार बार और या वदूदू आपको बोलना है एक हजार एक बार तो जैसे जैसे आप इस पर धागा लपेड़ते जाएंगे आपको बोलते जाना है या वदूदू या वदूदू या वदूदू या वद अबर हो जाएगा इस तरह से ढख जाएगा यह तो आपको जो अगली चीज करनी है वह आपको कोई भी दुरूद शरीफ तीन बार पढ़नी है या फिर आप अगर या वदूदू को एक हजार बार बोल रहे हैं तो आपको जरूरत नहीं है दुरूद शरीफ पढ़ने की यह म पढ़ना है पढ़ने का तरीका मैं ने आपको बता तेया एलाइची लेनी है और उसके उपर अपको धागे को लपेटे जाना है 2001 बार और उसके बार आपको पने मक्सत की द्वा करनी है मकसद की दुआ यानि कि आप जिस भी अपनी आपकी जो भी आपकी खाईश है आप चाहते हैं कि आपकी शादी हो जाए मन पसंद जिससे आप चाहते हैं उससे आपकी शादी हो जाए तो आपको अपनी महभूबा का नाम बोलना है महबूबा का नाम जैसे कि मैं यहाँ पर लिख रही हूँ अभी नगमा और यहाँ पर आपको एक प्लस का साइन लगाना है और आपको अपना नाम लिखना है महबूब का नाम अपना नाम लिख सकते हैं अगर आप कुछ इस तरह से भी करें अपना नाम आपने यहां पर लिख दिया मैंने यहां पर मुहिं लिखा है इस तरह से आपको लिखना है और उसके बाद आपको इस कागस को मोड देना है इस तरह से और इस कागस के अंदर आपको यह जो इलाइची है जैसे कि मैंने आपको बताया इस पर दहागे को लपेट्ते लपेड़ते या वदू-दू पढ़ना था इस इलाइची को आपको इस काघस के बीच में इस तरह से यूँ डाल देना है और उसके बाद इस काघस को एकवर और fold करके एक पर और fold कर दीजिए इस तरह से और इससे आपको अपने तक्वीय के नीचे रख कर सो जाना है ऐसा आपको 7 दिनों तक करना है और यकीन मानिए साथ दिनों से पहले पहले ही आपके पास इस बात की पूरी तरह से confirmation हो जाएगी कि आप जिससे बहुबत करते हैं जिससे आप शादी करना चाहते हैं वो आप से उनकी शादी हो रही है इस तरह से आप अपने मन पसंद की शादी कर सकते हैं इस अमल का इस्तमाल करके आप इसे कीजिए अगर आपकी कोई और परिशानी है कुछ और दुआ की जरूरत है आपको तो आप हमारे नमबर पे कॉल करके हमसे पूछ सकते हैं ऐसे ही और वीडियोज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए डेल आइकन को दबा दीजिए और हमारे वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा आज की वीडियो में बस इतना ही अपना ध्यान रखिए दूस्तों शब्बा खैर